अगर आपके सरीर में केलसियम की कमी हो गई है, विटामिन D3 की कमी हो गई है, तब आपको जोडों में दर्द बनने लग जाता है, कमर में दर्द बनने लग जाता है, एडल्स में, युवाओं में, वैस्क में, रीर की हड़िया जूकने लग जाती है, जिसे हम आस्टियो मले मलेशिया है वहाँ अधिक्तम व्रध लोगों में होता है क्यूंकि व्रधा वस्था आते आते आपके सरीर में केलसियम का लेवल विटामिन D3 का लेवल कमजोर होने के वजह से आपकी रीड की हड्डिया जुकने लग जाती है जो आस्टियो मलेशिया कहलाती है विटामिन D की कमी से बच्चों का सार्जिक विकास रुख जाता है जिसे हम रिकेट्स नाम की विमारी कहते हैं बच्चों का विकास रुखने के साथ साथ बच्चे का सरीर काफी कमजोर और रुखा हुआ होता है विटामिन D3 की अगर कमी हो गई है तो आप इसी भी कारे में मन नहीं लगेगा आपका उत्सहा शमाप्त होता हुआ नजर आएगा आप जादा भारी काम नहीं कर सकते बल की कमी हो रही है ऐसा आपको महसुस होएगा अगर विटामिन C आटिटी आपकी बॉड़ी में उपलब्ध है और लेबल है तब आपको ऐसा महसुस होगा कि आप काफी फूर्तिले और उर्जावान है आपने देखा होगा कुछ व्यक्ति साट साल के बाद भी स्ट्रॉंग दिखते हैं विटामिन D3 की कमी होने पर युवा वस्था में ही व्रधा वस्था का अनुभव होने लग जाता है अर्थात की एक युवा व्यक्ति भी विटामिन D3 की कमी की वजह से अपने आपको व्रध महसूस करने लग जाता है अगर आप में विटामिन D3 की कमी हो गई है तब मैं यहां आपको कुछ साधारन से उपाए और अहर बता रहा हूँ आप इन डाइट का फालो करके इन अहर का फालो करके अपने सरीर से केलसियम की कमी को दूर कर सकते है विटामिन D3 की कमी को दूर कर सकते है वैसे विटामिन D को रासाइनिक रूप से केलसी फेराल की नाम से जानते हैं अगर आपके सरीर में केलसी की कमी हो गई है विटामिन D 3 की कमी हो गई है तब ऐसी स्थिती में आपको दूध एक गिलास दूध में लगभव पाच खारक, जिसे हम छुवारा कहते हैं एक गिलास दूद में 5,4 को उबाल करके उस दूद और चुवारा को आपको खा लेना है अगर आप ऐसा कर लेते हैं, तब आपके सरीर से केलसिम की कमी दूर हो जाएगी विटामिन D3 की कमी दूर हो जाएगी अगर आप ऐसा नहीं कर रहे हैं तब आपको अपने आहार में अपने भोजन में पनीर का सेवन करना है पनीर में भी परियापत मात्रा में केल्सियम मिल जाता है साथी साथ अगर आप पनीर नहीं ले सक रहे हैं तब आप देसी घी खाकर की भी देशी घी से भी आपको विटामिन D परियापतर मातरा में मिल जाता है और आपके सरीर में जो केलसियम की कमी हो रही है वह पुरी हो जाती है क्योंकि विटामिन D3 हमारे सरीर में केलसियम के निर्मान को उत्ती जित करती अर्थार विटामिन D3 की सहता से हमारे सरीर में केलसिम का निर्मान होता है जिससे हमारी अस्थिया, हमारी बॉंस मजबूत रहती है हमारी हड्डिया श्ट्रॉंग रहती है अब आपने देखा होगा कुछ लोग न दूद का सेवन करते है न छुहारा का सेवन करते है न घी का सेवन करते है लेकिन तब भी उनका सरीर फिट और तंदुरुस्त रहता है मजबूत रहता है, बलिस्थ रहता है ऐसा इसलिए क्योंकि कुछ सबजियां हरी सबजियों में भी परियाप्त मात्रा में विटामिन D3 पाया जाता है अगर आप नानवेज तरीके से अपने शरी में विटामिन D3 की कमी पूरा करना चाहते है केलसियम की कमी को पूरा करना चाहते है तब ऐसी स्थिती में आप अंडे का सेवन कर सकते है वैसे मैं आपको जानकारी के लिए बता दूँ अगर कोई वैक्ती अंडे खाना चाहता है तब उसे एक दिन में एक से ले करके अधिक तम चार अंडे तक लेना चाहिए चार अंडे से अधिक अंडे नहीं खाना चाहिए क्योंकि सरीर में कोई किसी भी अहार को उतनी ही मात्रा में लेना चाहिए जितना की हमारा सरीर उसे digest कर सके अगर हम अधिक मातरा में अंडे का सेवन कर लेंगे तब हमें digestion की problem आ सकती है और हमें कई प्रकार की शमस्य है उत्पन हो सकती है अतर किसी भी चीज़ को संतुलित मातरा में हमें लेना चाहिए अंडे खा करके आप अपने सरी की calcium efficiency को हुई है उसे efficiency में बदल सकते हैं अर्थात आप calcium को पर्याप्त मातरा में grow करवा सकते हैं अगर आप अंडे खाते हैं संभव हो आप डेसी अंडे का सेवन कर सकते हैं साथी साथ मास मास में भी परियाप्त मातरा में केल्सियम पाय जाता है आप मीट खा करके भी केल्सियम को डेवलप कर सकते है अगर आप मासाहरी है तब आप मास खा करके भी केल्सियम को अपने शरीर में ला सकते है केल्सियम की कमी को आप दूर कर सकते है साथी साथ आप मचलिया खा करके भी केल्सियम की कमे को पूरा कर सकते हैं इस प्रकार से साकाहरी और मासाहरी दोनों तरह के लोग अपने सरीर में केल्सियम के विकास को बढ़ा सकते हैं केल्सियम के डेफिसेंसी को रोग सकते हैं साथी साथ विटामिन D3 के निर्मान के लिए सुरी की धूप अर्थात की सनलाइट बहुत जलूरी होती है अतह आपको अगर विटामिन D3 की कमी है तब आपको सुरी के प्रकास में कम से कम दिन भर में 10 से 20 मिनट सुभा की धूप आपको निस्ची थे रेना चीए अगर आप सुभा की धूप लेते हैं सनलाइट लेते हैं सुभा अगर आप शुरी की रोशनी ग्रण करते हैं तब आपके सरील में विटामिन D3 परियापत मातरा में बनी रहती है और अगर विटामिन D3 परियापत मातरा में हैं तब आपके सरील में केलसिं की कमी नहीं होती ह आई हॉप मेरे दुवारा दी गई जानकारी आपको अच्छी लगिए थैंक यू